Hi guys, how you all? Hope आप सब अच्छे होंगे। Welcome to Indian girl channel Trisha. हमारी आज की वीडियो में हम बातें करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन एंड बहुत ही इरिटेटिंग स्किन इश्यूज के बारे में, और वो है acne, pimples, acne scars and spots. ये तो सच है कि एक्ने, पिंपल्स ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। उसके साथ साथ और एक बड़ी प्रॉब्लम होती है जब ये एक्ने पिंपल्स आपकी चली जाती है, लेकिन वो जो स्पॉट्स छोड़ जाते हैं वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होता है और वो आपके स्किन से जाने का नाम नहीं लेते हैं। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप सही तरीके से अपने स्किन को ट्रीट करें। अगर आपके स्किन में ये एक्ने एंड पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो। अगर आप सही तरीके से इसे ट्रीट नहीं करोगे तो आपके स्किन में बार बार एक्ने एंड पिंपल्स की प्रॉब्लम होती रहेगी और जब वो रिमूव हो जाएंगे वो स्पॉट्स छोड़ जाएगा, जो स्पॉट्स आसानी से रिमूव नहीं होता है, फेड नहीं होता है। तो इसीलिए सही तरीके से अपने स्किन को ट्रीट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी स्किन जो है एक्ने प्रोन है, आपको पिंपल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो अगर आप सही तरीके से ट्रीट करोगे तो आपकी जो डिज़ायर स्किन है, जैसा कि आप चाहते हो कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा क्लियर हो, फ्लॉलेस हो, स्पॉट्स ना रहे, एक्ने पिंपल्स ना रहे, तो वैसी डिज़ायर स्किन के लिए सही तरीके से ट्रीट करना इज़ रियली इंपॉर्टेंट। और एज ए BEAUTY BLOGGER मैं कह सकती हूँ, मैं बहुत सारे नए प्रोडक्ट्स ट्राई करती हूँ, कभी-कभी मेरे लिए, कभी-कभी आप सबके लिए भी। तो उसमें से कुछ प्रोडक्ट्स कभी मेरे लिए वर्क करता है, कभी वर्क नहीं करता है, लेकिन जब भी कुछ मेरे लिए बहुत अमेजिंगली वर्क करता है मैं हमेशा उन सारी चीज़ों को आप सबके साथ शेयर करना पसंद करती हूँ। तो एक्चुअल में मेरे एक फ्रेंड को बहुत ज़्यादा पिंपल्स एंड एक्ने के प्रॉब्लम हुआ करती थी, बट रिसेंटली जब मैंने उसे देखा कि उसकी जो स्किन है बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस लग रही थी, बिल्कुल भी स्पॉट्स नहीं है। पहले उसके स्किन में बहुत ज़्यादा पिंपल्स एंड एक्ने के स्पॉट्स हुआ करते थे, लेकिन अभी वो बिल्कुल भी नहीं है और एक्ने पिंपल्स भी नहीं है। बट she said उसके स्किन में जो इतना ज़्यादा चेंजेस आया है वो एक सिंपल से चेंजेस की वजह से आया है। आ, उसने अपना पूरा जो skin care routine है वो नॉर्मल रखा, लेकिन एक सिंपल सा चेंज उसने किया। तब मैंने भी वो सिंपल सा चेंज उससे जान लिया। मुझे बहुत ज़्यादा पिंपल्स एंड एक्ने की प्रॉब्लम नहीं है, बट कभी कभी एक दो पिंपल्स मुझे होते रहते, स्पेशली मेरे चिन एरिया में, और सच कहूँ तो उसी से मैं इरिटेट हो जाती हूँ, क्योंकि वो जो स्पॉट छोड़ जाता है वो थ्री टू फोर मंथ से पहले फेड ही नहीं होता। तो इसी वजह से मैंने भी वो सिंपल सा skin care चेंज अपने रूटीन में किया और मुझे भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस फील हुआ। तो मुझे लगा मुझे आप सबके साथ इसे ज़रूर शेयर करना चाहिए, क्योंकि जिनको भी ये सारी प्रॉब्लम्स होती है, बहुत ज़्यादा एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है और Dark Spots की प्रॉब्लम है, ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो जो सिंपल सा चेंजेस मेरे फ्रेंड ने किया था वो था कि उसने अपनी skin care routine बिल्कुल सेम रखा, जैसा वो करती थी बिल्कुल सेम, लेकिन उसने सीरम को थोड़ा सा चेंज किया। सो, एक जो नॉर्मल सीरम वो यूज़ करती थी उसके बदले में उसने एक एंटी acne serum यूज़ करना स्टार्ट करा, जिसके वजह से इतना ज़्यादा डिफरेंस उसे फील हुआ। एंड सच कहूँ तो जब मैंने भी उस सीरम को स्पेशली उन स्पॉट्स के ऊपर अप्लाई किया जहाँ पे मुझे एक्ने एंड पिंपल्स होते रहते, वो Dark Spots काफ़ी हद तक फेड हो गया है। और जब मुझे एक्ने और पिंपल्स होता है उन स्पॉट्स पे भी मैं इसे अप्लाई करती हूँ, ये अमेजिंगली वर्क करता है उन्हें रिड्यूस करने के लिए भी। सो, जिस acne serum के बारे में मैं बातें कर रही थी वो है My fave anti acne face serum. इसमें नियासिनामाइड है 10% एंड जिंक है 1%। नियासिनामाइड एक्ने, इन्फ्लेमेशन, रेडनेस को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। हमारी स्किन में भी केराटिन होता है, नियासिनामाइड केराटिन को बिल्ड करने में हेल्प करता है, हमारी स्किन को स्मूथ बनाता है, मॉइस्चराइज रखता है। एंड 5% नियासिनामाइड आपके जो एक्ने मार्क्स है, Dark Spots है, उन्हें फेड करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इस एंटी acne serum में जो 1% जिंक है उसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ की वजह से ये एक्ने और एक्ने मार्क्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये एक्ने कॉजिंग बैक्टीरिया को किल करता है। आपके स्किन में एक्ने कॉजिंग जो बैक्टीरिया है वो बिल्ड होता है, इसी वजह से आपके स्किन में बार बार एक्ने एंड पिंपल्स होते रहते हैं। लेकिन ये जो बैक्टीरिया है इसे किल करने में जिंक हेल्प करता है, तो इसीलिए इन फ्यूचर बार बार आपके स्किन में एक्ने होने की जो प्रॉब्लम है वो भी कम हो जाएगी। और इसे यूज़ करना इज़ रियली सिंपल। आपके क्लीन फेस में आपको इसे यूज़ करना है। मैं अपने फेस के हाफ पार्ट में इसे यूज़ कर रही हूँ ताकि आपको डिफरेंस समझ में आए। आपको फ्यू ड्रॉप्स अपने पंप में लेना है और उसके बाद एक्ने मार्क्स के एरिया को फोकस करके इसे यूज़ करना है। जब आप इसे अप्लाई करोगे आप देखोगे क्विकली ये एब्जॉर्ब हो जाता है। इसे यूज़ करने के बाद आपको दूसरा कोई प्रोडक्ट की लेयरिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इनकेस अगर आप बाहर जा रहे हो, डे टाइम में इसे यूज़ कर रहे हो तो आप सनस्क्रीन यूज़ कर सकते हो। And there is a time जब आप देखोगे इसे यूज़ करने के साथ साथ आपकी जो एक्ने एंड acne मार्क्स की प्रॉब्लम है वो तो सॉल्व हो ही गई है, साथ साथ अदर स्किन कंसर्न पे भी ये वर्क करता है। आपके ओवरऑल स्किन कंडीशन को ये इम्प्रूव करता है, आपकी स्किन को रिपेयर करता है एंड रिजुविनेट करता है। एज अ पर्सन मुझे लगता है कि हमारे स्किन में सिर्फ एक ही इशू नहीं होता है, जैसे कि सिर्फ एक्ने और एक्ने मार्क्स। मोस्टली हमारी स्किन में बहुत सारे कंसर्न होती है जो हम ओवरऑल इम्प्रूव करना चाहते हैं, जैसे कि ओपन पोर्स एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये ओपन पोर्स के लिए भी बहुत अच्छे से वर्क करता है, स्किन एजिंग के लिए वर्क करता है, स्किन की डलनेस के लिए वर्क करता है। तो इसीलिए अगर आपकी स्किन को ओवरऑल आप रिपेयर करना चाहते हो, रिजुविनेट करना चाहते हो एंड एक्ने मार्क्स इन सारी चीज़ों के साथ डील करना चाहते हो तो अपनी डेली skin care routine में इसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट की तरह ऐड कर लीजिए। आफ्टर अ टाइम आप देखोगे कि आपके स्किन में काफ़ी इंप्रूवमेंट हो गया है। तो इसके साथ आप अपने स्किन को रिपेयर होने दीजिए, रिजुविनेट होने दीजिए एंड ओवरऑल इंप्रूवमेंट आपको मिलेगा। इनकेस अगर आप सोच रहे हो कि इसकी प्राइस कितना है और ये आपको कहाँ से मिलेगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, डेफिनेटली आप चेकआउट कर सकते हो। तो मेरे आज के वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन अगर आपकी कोई ऐसा स्पेशल स्किन कंसर्न है जिसके लिए आप कोई प्रोडक्ट रिकमेंडेशन चाहते हो मेरी तरफ से, तो उसे भी आप कमेंट करके लिख सकते हो। सो, अभी के लिए bye bye and take care, love you all, bye.